तकर किसान साथियो मंडी बाव इंडिया न्यूज यूटीब चैनल पर आपका स्वागत है मैं हूँ रमेज धाकड और आए देख लेते हैं आज 27 जुलाई को रतला मंडी में लसन और प्याज के क्या बाव देखने को मिले है आज हमें प्याज में जोरदार तेजी देखने को मिले है और कितनी तेजी देखने को मिले है यह जानने के लिए वीडियो अंतक जरूर देखिए आप और यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए है और रोज वीडियो देखना चाते हैं मंडी से जुड़े तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले तो सबसे पहले बात करेंगे हम लसन की तो लसन की आवक की बात कर लेते हैं सबसे पहले आवक आज हमें 2000 सित्याणू कट्टो की देखने को मिली है वही नियूनतम भाव 1500 रुपई और उन्चतम भाव 8251 वही माडल भाव 4350 का देखने को मिला है अब बात कर लेते हैं प्याज के भाव की तो प्याज नियूनतम आज हमें 810 रुपई प्रतिक विंटल और मॉडल भाव 1600 रुपई प्रतिक विंटल आवक की बात करें तो आवक 10,100 भोत्तर कटो की देखने को मिली है वही उच्चतम भाव हमें प्याज में आज 2100 रुपई का देखने को मिला है जो पिछले दिनों हमें 181900 रुपए उच्चितम स्कोर देखने को मिल रहा था प्याज में वहीं आज 2100 रुपए तक पहुंच गया है और प्याज में तेजी की बात करें तो आज हमें 100 से 200 रुपए प्रतिक विंटल के बीच में तेजी देखने को मिली है अब बात कर लेते हैं नामली मंडी में आज स्वयबिन और लशन का क्या भाव देखने को मिला है सबसे पहले बात करेंगी हम नामली मंडी में स्वयबिन के भाव की तो स्वयबिन आज हमें उपर में 10,000 रुपए प्रतिक विंटल का भाव देखने को मिला है वहीं एवरेज भाव 9,250 का रहा है और न्यूनतम भाव 6,600 रुपई का देखने को मिला है सोयविन में आज भी जोरदार तेजी देखने को मिली है अब बात कर लेते हैं लसन के भाव की तो लसन उपर में आज 10,000 रुपई प्रतिक विटल का भाव देखने को मिला है वहीं एवरेज भाव 5,500 रुपई का रहा है और न्यूनतम भाव 2,000 रुपई का देखने को मिला है अब बात कर लेते हैं आवक की तो आवक 2488 कट्टो की देखने को मिली है आज और बात करें तेजी मंदी की तो बजार आज तेज देखने को मिला है नामली मंदी में तन्यवाद